Hello and welcome to my channel Taste of Home Food with Chef Amar में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आज मैं आपके साथ chocolate ganache की recipe शेयर करने जा रहा हूँ। chocolate ganache बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के अंदर बनकर तैयार हो जाता है और ये बनाना बहुत ही इजी है, तो आप आसानी से घर पे बना सकते हैं। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिए और बेल आइकॉन पर ऑल ऑप्शन प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई recipe का नोटिफिकेशन मिल सके। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। chocolate ganache बनाने के लिए मेज़रमेंट कप से आधा कप कोको पाउडर लिया है। कोको पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं और सुपरमार्केट या ग्रॉसरी शॉप पे इजीली मिल जाता है। और अब इसमें दो टीस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर को कॉर्न स्टार्च भी बोलते हैं। अब जिस कप से कोको पाउडर डाला था उसी सेम कप में चीनी ली है और उसको ऐड कर लेंगे। यानी जितना कोको पाउडर है उसकी सेम क्वांटिटी में चीनी लेनी है और अब विस्क से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आपको ये मेरी recipe कैसी लगी मुझे कमेंट लिखकर ज़रूर बताइए। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब मेज़रमेंट कप से एक कप दूध ऐड करेंगे। दूध आप ठंडा है तो अभी यूज़ कर सकते हैं और अगर गर्म किया हुआ है तो अभी आप यूज़ कर सकते हैं। और अब सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि उसमें से सारे लम्स निकल जाए। यदि आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। भगोनी को गैस पे रख दिया है और गैस फ्लेम को लो ही रखना है और विस्क से कंटिन्यू मिक्स करते रहेंगे ताकि कॉर्नफ्लोर और कोको पाउडर नीचे चिपके नहीं। chocolate ganache को विस्क से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अब आप देखते हो ganache थोड़ा सा बॉयल हो गया है और अब स्पैचुला से मिक्स करेंगे ताकि कॉर्नर में कहीं चॉकलेट चिपकी हुई है तो वो निकल जाए। आप स्पैचुला की जगह चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं। ganache को तब तक बॉईल करना है जब तक थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और कंटिन्यू मिक्स करते रहना है ताकि नीचे लगे नहीं। यदि आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो मेरा चैनल लिंक्स अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए।
अब आप देख सकते हो chocolate ganache थोड़ा सा थिक हो गया है और बहुत ही बढ़िया ग्लेज आ गया है। तो इस स्टेज पे स्पैचुला से कंटिन्यू मिक्स करते रहना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो चॉकलेट नीचे चिपक जाएगी। तो अब chocolate ganache की ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है और अब इसमें पाँच से छः ड्रॉप वनीला एसेंस ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और गैस को स्विच ऑफ कर देंगे। तो आप देखते हो बहुत ही बढ़िया ग्लेज आया है। जैसे गनाचे थोड़ा ठंडा होगा थोड़ा और थिक होगा। और अब इसमें एक tablespoon salted butter add कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बटर डालने से गनाचे के अंदर बहुत अच्छा ग्लेज आएगा। अगर आप अनसॉल्टेड बटर का यूज़ करते हैं तो इसमें पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड कर दीजिएगा। मैंने सॉल्टेड बटर लिया है इसलिए इसमें सॉल्ट ऐड नहीं किया है। बटर घर पे कैसे बनाता है उसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हो। सो नाइस कलर। तो आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट लिखकर ज़रूर बताइए। तो अब chocolate ganache को गरम-गरम छलनी से छान लेंगे ताकि कहीं उसमें गुठलियाँ हैं यानी कहीं लम्स हैं तो वो निकल जाए और हमारा chocolate ganache सिल्की और स्मूथ टेक्सचर में दिखे। तो अब हमारा chocolate ganache बनकर तैयार है। आप देख सकते हो सो नाइस कलर और बहुत ही बढ़िया कंसिस्टेंसी है। और अब chocolate ganache को बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।